हाई गाईस अब सभीका एक बार फिस्टो सागत है आईटी बार्ड मुस्ताइक यूट्यूब चैनल में दुस्तो आज हैं MS Excel सुरू करने वाले हैं जैबे मैंने प्रमिस किया था कि MS Excel की वीडियो आलेंगे आगी दिना चुका है और आज की वीडियो में हम जो सीखेंगे उन टोपिक्स के नाम है इंडिड़क्शन ओफ MS Excel, Element of Windows जो बंड़ो यहती है Excel की IDE Window उसके ऐलिमेंट और टाइप इन एकसल जो हम सीखेंगे ठीक है दोश्तों तो बने लिए मरे साहर चलिए सुना करते हैं अपना आज का टॉपिक मैंने आपको सामने यह फाइल ओपन कर लिए है जहां से मैं पहले इनकी छोड़ी छोड़ी आपको पलके सुनाओंगा इसके बाद हम MS Excel को ओपन करेंगे और इसमें आगे बढ़ेंगे ठीक है तो पहला जो टॉपिक है वह है कि MS Excel में MS Excel क्या है इसका प्रॉक क्या क्या किया जाता है तो जो आप इंट्रडुशिन में लिख सकते हैं कि यह एक ICause 거의 Sheet 프로그램 है استवार मतलическая होता है और जहां हम बड़ी मातरा में हम ड़ाक लिख सकते हैं इसलिए से हम इस पाट हैंत्ट के अंदर हम बहुत बन्याता में डाटा लिख सकते हैं और Q Connect है नकिते हैं आई बढ़ने की अंदर पहली से घुष और इस फट में इसे हम वरक बुग रियते हैं क्यों एक्सल की फाइल को हमने अध्यख़set , शक्रक्सड क्यों आप स्वेध करया है और एक्सल की फाइल को हम देक बख कहते हैं, जिसका extension.xls2003 और पुराने बरजन में होता है, जिया, और ने बरजन में, 2007 में इसका extension होता है, .xlsx, जो हम उसकिन पर देख रहे होंगे, .xlsx, जो है, वो 2x7 और उसे ने ने बरजन है, जो है, 12,10,13,16,19, उसका extension नहीं है, और इसकी एक्सल की जो एक्सटिवल फाइल जादेख रहे है, जो है, उसका नाम एक्सल ही होता है, अब भाद लोगों में एक्षेशन आ रहा होगा, कि एक्सटिवल फाइल क्या होता है, और एक्टिवल फाइल क्या होता है, तो दुर्स् प्रवाइडी पैड करते हैं और रोके कर देवे हैं तो MSWeb वाट वाट ही महाता है माने MSWeb के लिए MSWeb कर नहीं लगा गनारती लगा क्योंकि बंद वाट इसकी Executiveable File का नाम है जिससे MSWeb Execute होता है रन होता है वहाँ Powerpoint अपन करने के लिए हम लगते हैं Powerpoint तो Powerpoint क्या होता है यह Powerpoint की Exegaskable File Lap है इसी Powerpoint Execute होता है इस प्रकाश से Excel Open के लिए आप लिए ढो लिखेंगे Excel तो Excel से यह Excel Open होब हो अगा गा च्रीकि EXकल की Exegatable File का नाम exa h handi होता है और इसने फाइल का इह द्यंसन है भी सर्नेम कह सकते है यह प्रकार से जयसी कि सर्दम होते है सर्मा जितनी होंगे अध्यकी होक्या होको Dedic Water, मोई मोई होसी कुमार , हमार , कुमार , कुमार, i." में आथ्म ना। अपनी बिनों सब करके समान, क्पूर, क्पूर, क्पूर शायद, क्पूरिश्चिख लिखा होता है। साईत, कपूर। हिशी कपूर। क्यों ऐतरे क्यों क्पूर फैमली से है। इसे प्रकार से अगर कोई फाइल एक्सेल थेमने से होगी, तो इसकी पीशे fix ls x लिखा होगा यससर पचान होती है,कि ये फाइल किस tap की हैं, किस का दुम रख्य थाम है ठीक हे?, तो एक्सल प्ना फाइल एक्सल होता है और एक्सल के अंदर यह यह किसे में लिग तक है किसे नहीं एक्सल में है एक्सल में इसको ठीख है कि अखसल में बज़ता है फ्वान ड्राइब कर फेल होला ऑद और केстраra है पर थे ok बनती है डल्ड तो 5 और कने पर कॉलम्स के के लिगा सैल बनता है क्राइब को हम सेल कहते हैं और प्रित्यक सेल का एक एड्रेस होता है जिसको हम भी देफ्रेस के नाम से भी जानते हैं जैसे सेल एड्रेस कहा जाता है और वहां सेल एड्रेस जो होता है वह कॉलम और हो के नाम सेल के बनता है देन रखना पहले कॉलम होता है उसके बाद वो का नाम आता ह कैसे आता है मैं आपके अभी बताऊँगा ठीक ए कै जासे एğव बन बी ट्वीं आगे एक बख शी इसे में दोएध एक सल की य Bend के इंदर 10,3000,000 आप दिख रहे हैं या पर 10,400,000 आपको força हाथ 2 human 2569 और उससे इन्य वाली बजन के लिए है उससे प्राने बजन के लिए नहीं है प्राने वाली बजन में पहें 253-536 रो और दोछपन कॉलम होते थे अगर पिसल किताब में पीजा एक्जाम में अगर अफ़न आया है लेकिन ध्यान लगना आप पूछा किसके बारे में है उसने रहे में पूछा है तुबहापर दस लाग अर्थी फैर पहुंश्यत्र रो और थो अलगा तिने चौरासी कॉलम वारा अपसंस सही होगा रो का नाम जो होता है नमर में रहता है और को नाम का नाम अलफा बेर स्यान की इवे सीड़ी में रहता है इसमें कुल स्याल की संखेज़ वह रोब को मेटेबाइब कर देंगे तो अकदे रोब निकलके आ जाएगी एक दरुपत के अंदर हम दूछे प्श्पन शीड बना सकत और इसमें जो फल बना जाती है इसका extension dot xlsx होता है यह बार-बार साब से कहा रहा हूं ठीक है तो एक्सल में फार बनती है workbook उसके अंदर sheet होती है तो एक workbook के अंदर दो सब्सक्राइब शीट बन सकती है इसके अलबा है नए MS Excel के अंदर हम जब तक hard disk नहीं बर जाती है तब तक sheet बना सकते है ठीक है workbook क्या होता है तो मैं इसको समझाने से पहाँ है मैं आपके सामने Excel कर लेता हूं यहां टाइप करेंगे अपन एकसल और बनती है तो नहीं तो आप कमन तरीका है आप windows प्लस आर प्लस करें run box आजाएगा यहां पर एकसल टाइप कर दिजिए तो एकसल अपन हो जाएगा और computer में shell होगा तो आप मेरे बाहने वीडियो बेख सकते हैं और कैसे डाउलोड करते हैं यह जानना है तो आप में एकसल को बता दूगा कैसे करते हैं और अक्टिविट भी कैसे किया जाता है वह हम आपको सिगा चुके हैं ठीक है तब यहां पर हम अजाने के लिए अपन चाहते हैं मैं तेरा पर फोकस करूँगा जादातर तो दौग तेरा मैंने यूज किया है यहां पर सखाने के लिए मूशली तो तेरा पर करूंगा यह फाल नुज के और देहां यहां पर यह दख रहे हैं A, B, C आपस्षाल ओर मयद्रम दिए जह से अर्वास पीयार Pr kalo में करते है जो बनाते है पहली बार ऊसा है यहारा है टाटल बार तो पुरी फाइल जब सेफ करेंगे उसको एपन किसी में नाम से मोहन, सौहन, रामू, सेहमू, तो उसे वर्क बग कहा जाएगा, ठीक है, और फिर, अगले खाया हमने, यह एक एक्सल की फाइल होती है, जिसके अंदर कई बक्षीट होती है, जी हाँ, जैसे के बकमेंट फाइ और एक बक्षीट अंदर 255 बक्षीट बनाएं जा सकती है, अमसेक्सल 23 में, बाई डिफॉल्ट एक ही बक्षीट सामने आती है, जी हाँ, आप देख सकते है, 23 के अंदर, यहाँ देखिए नीचे, तो बल एक ही शीट लिखके आ रही है, अगर आप पराने अमसेक्सल काम कर देखिए दोजार साथ यहाँ से पराने में, तो मैं दोजार साथ अदन करता हूँ, वह अगर दोजार साथ बाला, तो इसमें आप दीक इतनी शीट हैं देखिए अब, इसके अंदर देखिए नीचे एक, दो, तेन, इसमें बाई डिफॉल्ट तीन आती है, और इसके परान जाती है, लेकिन बार में आप चाहें, तो और शीट जोड़ सकते हैं, और दूसर पस्पन सीट अधिक जोड़ पाएंगे इसमें, इसमें नवी ब्रक्षीट को जोड़ा जा सकता है, और प्रानी को हड़ा जा सकता है, उनको भीनियम भी कर सकते हैं, कैसे करते हैं बाईने और इसमें सीट को कॉपी बागरा भी कर सकते हैं, कैसे करते हैं बाईन बताऊंगा, बरक्षीट अपने आप उपन हो जाती है, जिहां, जिस परकार से आप डाकुमेंट फाइल उपन करते हैं, तो उसके पर अटमेटिक उपन हो जाते हैं, उसे परकार से अक्सल में जब आ एक्टिव शीट कहते हैं दोस्तों, वैञ बखना तो यहां पर हम काम कर रहे हैं वह एक्टिव शीट पर क्राम कर सकते हैं कुछ फ़्यिम होती ही जिससे हम एक साथ दोषीट पर वह काम कर सकते हैं, लेकिन जो ढऄ वह एक השीट पर काम कर पाता है, कुछ तरबीगे से ट्रीक कर एक साथ दुल्ट कर सकते हैं, काम कर सकते हैं, और वह उसकारवियत नहीं मने जाएगी, वो एक प्रकास ट्रेक है न जो खाय यह नुश्यट किसे कहता है तो बखगबक के लारे में गाना परह पुरी फाइल बखबक होती है और बखशिट जो होती है कि गया है कि गया होता है इसमें हम डाटा को स्टोर कर सकते है एक खषट में दस लाख और तालिस हजार पॉन्साइश्यत्र रो और सोलह हजार तिसो चौरासी कॉलम होते हैं। चलिए देखते हैं यहां सही है के नहीं। यहां सही आप आये यह वह 2, 3, 55,57,89,10, 911 है आप कंटोल डाउन अरड दवाएंगे तो देखिए लास ट्रीपे आगए। कितनी हो है देसलाख और तालिफ अजार पांशोक शेकतर है। ठीक है। आप कंट्रोल अब अरग दवाएंगे उधर बच जाएंगे। कंट्रोल पर आजाएंगे और Ctrl प्लस लेफ्ट अरगवाएंगे तो पॉल्र कॉल्र कॉल्र आजाएंगे इसमें आप दिख सकते हैं A, B, C, D, E, F, G, O पर जो नाम है वो कॉल्म के नाम है और यह जार तक चलेंगे जार के जार का बाद A, A, B, A, C, A, D, A, B, A, E, F करके चलेगा A, Z तक उसके बाद B, A, D, B, B, C करके उसके बाद C, B, C, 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 C करके आगे बढ़ता जाएगा वो राष्ट में X, F, D तक चलेगा तो आप निगलने ना पूरा यह आपके पूरा दिनी वे तो आपको सामने 16,000, 84 तो यहां पर चुनने के बाद यह तो पूरी रेंज है लेकिन इस काम सर्फ एक ही सेल पर होगा इसलिए पूरी सेल इंदर भी एक ही एक्टिव सेल है यह क्वेशिन भी कोईवार सीपीसटी बगदानक पुछा जाता है कि अगर मैंने चार सेल को एकसाद चुल लिया है तो इसके अंदर कितनी एक्टिव सेल होगी तो इसका स्वाइब है कि active cell सिर्फ एक ही होगी क्योंकि काम सिर्फ एक ही cell में किया जाएगा जिस cell में हम काम करते हैं उसे हम active cell कहते हैं दोस्तों ठीक है तो यह आपके row column होगा और जहां row और column को multiply कर देंगे तो total निकल के आ जाता है वह है total cell दोसे 55 ब्रक्षिट यह फाइल के बना सकते हैं और आकरी कॉलम का नाम मैंने बताया था अभी आपको XFD होता है शेयर क्या होता है यह मैंने आप बता दिया अभी कि row और column के मिलने से यह अक रोस होने से ब्रक्षिट के अंदर जो बॉक्स बनता है उस बॉक्स को हम चल ब्रक्षिट में 10,38,56 इन पर 16,34 सी सेल होती है ऐसे में इसी सेल में हम राटा लगते हैं और यह सिर्फ जिससे में लगता दाता है उस सेल को हम active cell कहते हैं और एक सेल के अंदर हम 25 फ्रक्षिट को लिख पाएंगे जी हैं दूसे परफ्रक्षिणों को लिख सकते हैं इसका नाम पहले सेल बाद में 4 तो इसका नाम C4 है इसका नाम D3 है इसका नाम D6 है इसका नाम D2 है ठीक है पुस्तों तो इस पर करते हैं इसमें काम करेंगे ठेके के अब वहला है, एक्सल का क्यों करते हैं? तो तरसमें कि ज़ा रहा है हैं, बड़े लाप्त हमें ड़ाटा लिखने के लिए टेवल को ड़ाटा भरने के लिए हम एक्सल का यूज करते हैं, तो आज की समय में MS-SL का अप्रोग दुनिया के हर केंपूटर पर किया जाता ह प्रतियस सरकार अपने कर जोगे होते हैं विवाग में, बशुब्र कर MS-SL पर जातर किया जाते हैं, आज की समय में हर काल्कुलिशन जो होते हैं विजा तरह के माद़न से की जाते हुए है, और एक्सल के हम ड़ाटा एंट्री के साथ साथ कई प्रिकार की काल्कुलिशन भी कई जाता है, तो यह आज की से स्टेट करते हैं, अब हम आपको सखा चुछा है, च्सल को आप तीन तरीके से शॉर्क कर सकते हैं बहुत सरे, तिन तरीके हैं, तरीका यहां पर अक्षै नि रिखें, और यहां पर एक्सल लिस ए और यहुद कर देजिये ओपन हो जाएगा धुरीका आप अक्षैल का शेक्ट करणा लीजिये वहां आप उसे ओपन कर सकते हैं, और पहर है कि आप time menu में यहां से भी इसको आपको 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 अख्सल मिल जाएगा तो वहां से उसे उसे उपन कर सकते है तिन टरीके आपको आपको अगर आपको मलण हो। तो आप मुझे कमेट सेक्षिन में जब बताएं दोस्तों, ठीक है? एक्सेल विंडूस के कई अलिमेंट होते हैं, इसके भाग के नाम जानते हैं, चलिए ज़िए अक्सेल को उपन कर लेते हैं, यह अक्सेल उपन उचका है तो आपने में लगाते हैं, तो आपको फाउल ने हैं को थाल Аप के खाल ने हो तो रो अ्टेटे से लेंट गढ़ेंगे सेणरी आपको इस तो आपको यह जाक फाल को पोश्न आ रहा हैं, तो आ जिए अपके प्यजिआ हैं यह आपका टाटल बार है तो आप देहाव बुक बन यह आपका ड़िए शोटा सा यह क्विक एक्सिस टूर बार है जोने आपको यह देखेगा हाला कि इसके जारे मैंने आपको MS Word में बता दिया था किससे क्या करते है यह आपको Minimize, Maximize क्यों बटन है, Help बटन है यह आपकी Excel में नहीं आगए है यह आपका formula बार है और यह आपका cell number box है यह आपका formula बार है जहापे आपन किसी भी formula को enter करते हैं कैसे करते हैं इनते formula क्या होता है इसकी बारे में details हम आगे आगे चलके सीखेंगे फिला लाक कर लेजिए कि यह formula बार है जो कि Excel के अंदर calculation बगड़ा करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है इसलिए मैंने जहां पर लाक करते हैं इसलिए मैंने जहां पर लाक करते हैं तो यह आपकी Windows के पूरे भाग हुए किस बाग को रोष्ट क्या है वो हम MS Word में सीख चुके थे इसलिए मैंने यहां पर लखा हुआ है टापल बार सामेज MS Word, ribbon bar, सामेज MS Word, quick access tool bar, सामेज MS Word, status bar, सामेज MS Word, scroll bar, सामेज Excel Word, view button, सामेज MS Word और formula बार यह बार में नहीं था, इसलिए लख दिया है यह बार, ribbon bar के नीचे होता है और सामेज़ में data enter करते हैं और editing करते हैं और जो formula लखते हैं उसके लिए इसका आपकी किया जाता है तो यहाँ पर हमने बंडोस के भागिक भाकिना जान लिया, क्या होती है, और यह बंडोस के लिमेट के बार में भी सिख लिया है, आगी प्रापिक जो अपना बचा है वो है data type, Excel के अंदर data type कौन-कौन से होते हैं, का आप देखिए दाया से, जा Excel में बादे कुछ लख परानी जीन, नमबर दो, रे के मंडी, आप देख रहे हैं, जाना लिख दिया, यहाँ नमबर लिखा, उनको डेट डाली, अब देख रहे हैं, को नमबर लिखा, को डेट डाली, टाम लिखा, तो सबका सब अलाजमेंट कैसा आ रहा है, इसका अलाजमेंट कैसा रहा है, और मैं यहाँ पर कुछ लिख देता हूँ, 10, 20, और मैं इसको जोड़ देता हूँ, बनावर प्रेस किया, 10, 10 का चिन, इसका के लिख किया, जा गया 30, अब देखिए जब आप कोई फाइल बनाते हैं, तो एकसल में सभी सेल, सामान पकाल के होते हैं, सामान मतलब सामान जैसे होती है, उसका अर्थिया होता है, कि जब आप कोई नया मांट डालते हैं, तो एकसल यह अलमान लगा देखिए प्रेस करता है, कि आप जिस प्रेस में लख रहे हैं, कोई नंबर, टरस्ट, अडरस, नाम, कुछ भी लख रहे हैं, तो उसको एकसल अटमेटिक सेट कर लेता है, अपने अखोड़ी, और एकसल में आटाइट कुप करके जोते हैं, नंबर इटेक्ट होता है, जो कि किसी भी नाम लखने के लिए, कोई एडरस लिखने के लिए, किसी के नाम लखना हो, किसी के अडरस लिखना हो, पता लिखना हो, है ना, तो उसके नाम लखाया है, यह आप देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने नाम लखाया है, यह पता लखाया है, परानी जेन गली नंबर दो है ना, यह आडरस है, तो इसके अंदर, टेश्ट के अंदर अक्षा भी यह हता है, नम्बरवी आप पर हाँ छिंदि है, और जब लोखते हैं, तो बाइट के अलाज़मंट बाइधि आफ चार्ण में आता है, तो यह समयमन किसी दिखती के नाम पता आगी हो सकता है, इसमें नम्बर और अक्षा द कि अधरप में नुक्त आता हे उनको बताता है अधर्क यूंद में आता है और अधरफ राट अधरण नमयांड और उनको हम भाद में लेफ्ट संट्र में चेंज कर सकते हैं लेकर बाइड़ टफॉल नम्र जोहता है वह अधर राइट पेजमेंट नाथा है फिर योटाइब तो यह भी आपका left classmate में आता है और data जो फ्रवर नहीं लिखा हुआ है यह निखा हुआ है, एकले ने नहीं लिखा हुआ है, निखा हुआ है तो यह बाँ रखना है यह वार वारण दो बिखेश लेकिन 5 by default यह फर्मेट होता है आखरी चीज़ है फर्मुला जोने में लिख किया आपके सामिए तीस जो आया था है फर्मुला आप देख सकते हैं 10 और 20 मैंने यहाँ पर क्या किया है इस जवाप है यहाँ बनाया था इसका address है तो 2 यहाँ से और 20 और 20 पर किया है तह अपने अप a.P तो फर्मुला जो होता है इसके स्टाइटिंग हमेशा बरावर से होती है और इसके अंदर हम कोई भी कल्कुलेशन गुणा भाग जो भी करना चाहते हैं भी कर सकते हैं इसके स्टाइटिंग हमेशा बरावर से होती है और इसके नाम जान दखायद होती है और आप देख सकते ह आप 10 लिख देंगे, 10 प्लस 20 तो भी ऑटमेंटिकली यह answer आजाएगा, है ना, जैसे कि देख लिए ऐसे, मैं आता है, अगर बराबर 10 ग्लस 20 लिख होंगा, तो मिन्यों 30 आगया है, तो ऐसा द्रना आता है डिएकिसीं भी से और नंबर से बिलता है, जैसे कि ये, और इसकी स्ट्विण हमेंचा बराबर के चनिंद से होते हैं दोस्तो तो ये तो हूँ आपका Direct-Out, और लाच भी आप कर्शी का मतलब है कि lle आप को लगाते हैं यहां से, देख रहा डॉलर, देख रहे हैं, डॉलर कहा पर आ रहा है, तो यह इसको आप ऐसे left alignment, center, right भी कर सकते हैं, तो यह का सिंबल दो आता है, currency symbol दो आएगा, ठीक है, और आपका जो amount है वो अलग रहता है, तो यह इस फिकास चे किसी numbers के साथ में हम कोई currency symbol ल इस्तिमाल कर सकते हैं, वो होता है करन्थे अगराटाइप, तो बड़ाटाइप Excel के अंदर कौन कोई से होगा, fact, number, date, और formula, इतने पकाई अगराटाइप Excel में होते हैं, ठीक है दोस्तों, तो आसी बड़ाव में इतना ही कहा लगए वीडियो, बताएगा और पूला होता है मुझे comment section में पूस सकते हैं, हम आपके से रहते हैं हमेशा त्यार रहे हैं दोस्तों, वोल्टर ली बड़ाव में, तर तक लिए good luck and good bye